अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज हम बना रहे हैं सोयाबीन की बड़ी कड़ी के साथ। तो ये देखिए, ये इसका सामान है। ये 50 ग्राम बड़ी है, सोयाबीन बड़ी है, 200 ग्राम दही और एक चम्मच भर के बेसन है, हल्दी, नमक, नमक स्वाद अनुसार लेना है, हरा धनिया पत्ती और ये लहसुन की कुछ कलियाँ, ये सब तड़के का सामान है। राई, जीरा आधा आधा चम्मच लेना है। पहले सोयाबीन को हम पानी में बॉईल कर लेंगे। हमें एक मिनट के लिए सोयाबीन को उबालना है ताकि ये अच्छे से उबल जाए। और इसके अंदर हम अभी कुछ भी नहीं डालेंगे, बस इसे सिंपल एक मिनट के लिए बॉईल करना है और फिर एक तरफ हटा के रख देना है। हम जार के अंदर दही, बेसन और हल्दी डालकर उसे मिक्सर में घुमा लेंगे। बस इतना घुमाना है कि ये सब अच्छे से मिल जाए, इसे ज़्यादा फेंटना नहीं है। आप चाहे तो हाथ की सहायता से भी इसे कर सकते हो, लेकिन हमने इसे मिक्सर में घुमाए से ही अच्छे से मिल जाता है। हमने एक गिलास पानी डाला, अभी हमने थोड़ा सा पानी डाला है, बाद में हम और पानी डालेंगे। टोटल हमने इसमें एक गिलास पानी लिया था। ये देखिए, अभी भी गाढ़ा लग रहा है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएंगे। अभी इसे हम पकाते टाइम इसमें और पानी डालेंगे, क्योंकि ये जितना पकता है उतना गाढ़ा होते जाता है। इसमें हमने बेसन डाला है इसलिए। अब हम पहले कढ़ाई रखेंगे और ये पूरे बैटर को हम इसके अंदर डाल देंगे। हमें इसे अच्छे से बॉईल करना है। जिस तरह हम कढ़ी को पकाते हैं कड़ कड़ के, वैसे ही इसे भी पकाना है। ये अभी देखिए, अभी भी गाढ़ी लग रही है। हम इसमें और पानी डालेंगे ताकि ये जब पके तो अच्छे हो जाए। आते रहना है, नहीं तो दही फटने लग जाएगा। बेसन हमने बड़े चम्मच से लिया है, आप देख सकते हो चम्मच बड़ा था, इसलिए आप भी ज़्यादा बेसन ले, नहीं तो आपकी कढ़ी फट सकती है। अभी हमने सोयाबीन को ठंडे पानी में डाल दिया और हम इसे अच्छे से निचोड़ निचोड़ के इसका पानी निकाल लेंगे, ताकि जब हम इसे कढ़ी के अंदर डालें तो इसके अंदर कढ़ी का पूरा फ्लेवर उतर आए। अब हम इसे चलाते रहेंगे ताकि फटे नहीं। देखिए कितनी गाढ़ी हो चुकी है। इसे पकने में दस मिनट का टाइम लगा था। हम इसे ज़्यादा भी नहीं पकाएंगे क्योंकि ये बस हो चुकी है। ये देखिए, हमें ये इतनी गाढ़ी चाहिए। आपको जितनी गाढ़ी या पतली चाहिए आप उसके हिसाब से लीजिए। हम इसे एक बर्तन में खाली कर लेंगे। अब हम सोयाबीन को थोड़ा सा तेल लेके फ्राई करेंगे। हमने सोयाबीन को एक मिनट के लिए बॉईल किया था, इसलिए वो अच्छा खासा गल चुका है। जब हम इसे फ्राई करेंगे तो कड़ी में कढ़ाई में चटकेगा, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये और टेस्टी लगेगा। ये देखिए कि ये कढ़ाई में चिपक रहा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये हमने इसमें एक चम्मच नमक डाला है। हमने पूरी रेसिपी में कहीं भी नमक का यूज़ नहीं किया, बस इसी में हमने सोयाबीन को फ्राई करते टाइम ही नमक लिया है। और आप भी इसी वक्त डालें, इससे क्या होगा कि सोयाबीन में पूरी तरीके से नमक उतर जाएगा।
अब हमने छोटी कढ़ाई ली है, अब हम इसमें बघार तैयार करेंगे। हम कढ़ी को तड़का लगाएंगे। ये जीरा और राई हमने इसमें डाल दिया है। अब ये जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें लहसुन डालेंगे। प्याज इसमें आप चाहे तो डालें या ना डालें, हमने भी थोड़ी सी ही प्याज का यूज़ किया है। हमने बस थोड़ी सी प्याज इसमें यूज़ किया, आप चाहे तो नहीं भी डालें। ये लहसुन भी गोल्डन हो चुका है। अब हमने इसमें प्याज डाल दी है। प्याज हमने बहुत कम डाली है और ये हमने जो लाल मिर्च ली थी उसके टुकड़े करके डाल दिए हैं। इस तड़के से ही पूरी कढ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसमें ये बड़ी भी डाल देंगे। बड़ी डालने से यह होगा कि बड़ी में एक तरीके से फ्लेवर पूरा उतर जाएगा और इसमें बहुत अच्छा ही टेस्ट आएगा। ये थोड़ी सी हमने लाल मिर्च डाली है कलर के लिए ताकि हमारी कढ़ी के ऊपर थोड़ा सा कलर आ जाए। ये जलेंगी नहीं, हमने पूरे प्रोसेस कम कम लो पे की है ताकि ये जले नहीं। ये देखिए हमने कढ़ी को तड़का लगा दिया है और सब कुछ इसमें हम अच्छे से मिला देंगे। ये दिखने में तो बहुत ही सिंपल है और लेकिन खाने में इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा लाजवाब था। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें, हमने बनाई और खाई, बहुत ही टेस्टी लग रही थी। यह कटा हुआ हरा धनिया पत्ती है जो हमने काट के रखा था, अब इसमें हमने मिला दिया है। सोयाबीन protein से भरा हुआ होता है, इसे किसी न किसी रूप में खाना ही चाहिए। तरकारी सब्ज़ी तो आपने बहुत खाई होंगी, लेकिन आप आप एक बार इस कड़ी को बनाकर देखें, आपको कड़ी भी बहुत पसंद आएंगी। ये बहुत ही सिंपल और टेस्टी कड़ी थी। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और हमसे अगर कोई भी गलती हो रही तो हमें वो भी बताएं ताकि हम अपनी वीडियो में सुधार कर सकें। अल्लाह हाफिज़।